असलाम लेकुम फ्रेंड्स वेलकम तो माई यूट्यूब चैनल इजी मैथ विद इर्फान आज की वीडियो में हम एक्सराइज है 1.4 सेकंड यर मैथ की एक्सराइज है 1.4 कंटिनुवस फंक्शन तो पहले मैं इसके डेफिनेशन से आपको प्लियर करता हूँ कि कंटिनुव फंक्शन होता क्या है अब फंक्शन f is said to be continuous add a number c if and only if following three conditions are satisfied अगर यह तीन कंटिशन सेटिस्पाइज होगी तो फिर फंक्शन कंटिनुवस होगा f of c is divine एक तो फंक्शन उस पर define होने चाहिए दूसरा इसमें limit x approach to c f of x exist दूसरा इसमें limit exist करें चाहिए अब जब limit exist करेंगी limit के अंदर दो चीज़े आजाएंगी एक तो उसमें left hand limit होगी और एक उसमें right hand limit होगी वो हम question के अंदर उसको solve करेंगे उसके बाद है limit x approach to c f of x जो limit exist की है वो जो function define होगा था f of c उसके equal होने जाहिए यह तीन condition अगर satisfy होगी तो फिर function क्या होगा continuous होगा question से हम इसको clear करते ह है यह question मैंने लिया है find the values of m and and so that the given function f is continuous at x is equal to 3 x की value 3 दी होगी है और यह function हमारे पास दिया हुआ है अब इसमें न हमने तीन चीज़े निकालनी है एक तो हमने उसमें से function को define करना है पहले हम function को define कर लेते हैं x की value कितनी है 3 है तो हमने यहाँ पे क्या निकालना है f of 3 क्यू है वो 3 के equal है यहाँ पर देखें x 3 के equal यह वाली condition आ रही है तो यहाँ से function क्या है n तो यहाँ पर क्या आ जाएगा f of 3 is equal to क्या आ गया यहाँ पर n आ गया अब हमने इसमें limit निकालनी है limit के अंदर 2 है एक तो left hand limit है और दूसरी right hand limit है पहले हम इसमें निकाल लेते हैं left hand limit न हमने देखा left hand limit है left hand limit है मतलब यह negative side से आ रहा है जब x less than 3 होगा हम देखते हैं यहाँ पर x less than 3 इसके अंदर है x less than 3 तो यहाँ पर क्या आ जाएगा limit x approach to 3 negative f of x f of x यहाँ पर x less than 3 में यह वाला function है तो यहाँ पर क्या आ जाएगा mx अब यहाँ पर हम x 3 को approach कर रहा है तो x क के जगह बें हम 3 पूट करेंगे तो x की जगह पर 3 आजएगा यह क्या हो जएगा यहाँ पर 3 यह left hand limit हम निकाली अब हम निकालेंगे यहाँ पर right hand limit तो यहाँ बें आ जेगा limit x approach to 3 यहाँ पर minus था आप right hand limit का रहें यहाँ पर हम निकालेंगे positive f of x अब यहाँ पर देखे f of x greater than 3 में function कौन सार है minus 2x plus 9 तो यहाँ पे क्या आजएगा minus 2x plus 9 अब x की जगा पे हम लिम्ट यह 3 पूट कर लेते हैं यहाँ पे क्या हो जएगा minus 2x की जगा पे क्या आजएगा 3 plus यह आजएगा यहाँ से 9 यह हो जएगा minus 2 3 था 6 plus 9 9 में से 6 निकाली तो बखी कितना बजएगा plus का 3 तो अब यहाँ से क्योंके हमने left hand limit भी निकाल लिए है और right hand limit भी हमने निकाल लिए है और function given था क्या है continuous तो हम यहाँ पे लिखते हैं since f of x is continuous continuous at x is equal to 3 यह given था हमारे पास अब हमने left hand limit भी निकाल लिए है right hand limit भी निकाल लिए है और function भी define होगा तो यहाँ पे क्या होगा left hand limit left hand limit हमने निकाली है is equal to right hand limit right hand limit और is equal to f of 3 जिस पे function define किया तो left hand limit हमने कितनी निकाली है left hand limit हमने निकाली है से 3M, तो यहां पे क्या आ गया, 3M, राइट एंड निमट, राइट एंड निमट हमने कितनी निकाली, यहां से 3, यह यहां पे आ गया, 3 और F of 3, F of 3 हमने यहां से कितना निकाला था, F of 3 हमने यहां से निकाला है, N, तो यहां पे क्या आ गया, N आ गया, अब पहले इसको इसक यहां पर क्या जाएगा n is equal to 3 तो m की value आगी यहां से 1 और n की value की आगी यहां से 3 तो यही हमने find out करनी थी कि हमने m और n की value find out करनी थी इस question next is question का दूसरा जुज है इसमें भी हमने m और n की value find out करनी है तो सबसे पहले function को हम define कर लेते हैं x is equal to 3 तो यहां पर हम निकालते हैं f of 3 f of 3 जब हमने निकाला जब x 3 के equal होगा यह यहां पर आ रहा है x greater than or equal 3 तो यहां पर x 3 के equal आ रहा है तो यहां पर क्या आ जाएगा function यहां पर क्या रहा है x का square तो x की जगा भी हम 3 जब put करेंगे तो यह हो जाएगा 3 का square 3 का square कितना हो जाएगा 9 तो यह यहां से आ गया f of 3 अब हमने इसमें से निकालनी है left hand limit limit x approach to 3 negative f of x negative यह आ गया limit x approach to 3 negative क्योंकि अगर negative limit है तो इसमें x less than 3 वरा लेना है x less than 3 कौन सा आ रहा है यह x less than 3 है तो यहां पर क्या आ गया mx तो यहां पर function क्या आ जाएगा mx तो यहां पर हम क्या करते है X की जगा भी हम limit पूट करते है X किसको approach कर रहा है 3 को तो यहाँ पे X की जगा भी जब 3 आएगा तो यह क्या हो जगा 3M यहाँ पे यह हो गया 3M अब हमने निकाली इसमें से right hand limit अब right hand limit लगाती है यह हो जगा limit X approach to 3 positive F of X तो यह हो जगा limit X approach to 3 positive क्योंकि जब positive limit है तो X greater than 3 वो लेना यह आ रहा है X greater than or equal 3 तो यहाँ पे function की आजएगा X का square तो यहाँ पे हम जब X 3 को approach करें X के जगा 3 पूट करते हैं यह हो जगा 3 का square 3 का square कितना होता है 9 तो इसमें हमने left hand limit लिकाली right hand limit लिकाली और function जो था f of 3 वो भी define हो गया तो अब हम क्या करते हैं इसमें से हमने वो function जो है उसने दिया हुआ कि function continuous है तो हम यहाँ पे लिखेंगे as since f of x is continuous f of x is continuous at x is equal to 3 तो यहाँ पे क्या हो जगेगा left hand limit left hand limit is equal to right hand limit right hand limit is equal to f of 3 left hand limit हमने कितनी निकाली left hand limit यहाँ से हमने निकाली 3m तो यहाँ पे क्या आ गया 3m right hand limit कितनी निकाली right hand limit हमने निकाली यहाँ से 9 और यह f of 3 f of 3 यहाँ से कितना निकला था यह भी निकला यहाँ से 9 तो इसको पहले इसके साथ compare करते हैं फिर इसके साथ compare कर लेंगे तो यहां से क्या हो जाएगा 3 M is equal to nine तो यह यहांसे हो जाएगा M is equal to nine by three तो यह आ जाएगा यहांसे ठी और दूसरा इसमें से M की वल्यों तो निकल आई हमने इसमें से find करनी थी N की वल्य है तो N इसके अंदर आया ही नहीं है तो N की वल्य है इसमें से नहीं निकलेगी इसमें सिरफ M की वल्य ही निकली है अगर आप चैनल पर नूँ हैं और आप ने अभी तक चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल को कर दें सबस्क्राइब और साथ ही कर दें बेल आइकन को प्रेस ताके हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफकेशन आपको मिलता रहे और अगर आपने कोई भी question समय ना तो comment box में बता दिये करें मैं एंशाला नेक्स वीडियो उस question पे बना दूँगा